हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ baigan के भरते की रेसिपी। इससे पहले भी आप लोगों ने baigan ka bharta बहुत बार बनाया होगा और खाया होगा, मगर आज मैं इसे कुछ अलग ढंग से बनाने जा रही हूँ, जिसकी वजह से आपका baigan ka bharta और भी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट लगेगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं बिना देर करे इस baigan के भरते की रेसिपी। तो baigan ka bharta बनाने के लिए हमें चाहिएंगे baigan. तो मैंने यहाँ पे तीन baigan ले लिए हैं और साथ ही मैंने कुछ हरी मिर्च और लहसुन भी ले रखी हैं कलियां इसकी। अब करना ये है कि baigan में इस तरीके से चीरा लगाना है बीच में, सिर्फ इस तरीके से। देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पे मैंने यहाँ पे चीरा लगा दिया है। इस तरीके से अपने तीनों बैंगनों में लगा लेंगे। और फिर हम ये जो हमने लहसुन और हरी मिर्ची ले रखी है ना, साथ में इसको इसके अंदर भरना है। मगर ध्यान रखिएगा लहसुन जो छील कर भरिएगा, कहीं बिना छिले ऐसी भर दें। और इस तरीके से हरी मिर्ची अपना इस तरीके से जब हम भूनेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। साथ में मैंने सरसों का तेल लेके उससे चारों तरफ से इस तरीके से लगा देंगे। तो अपने तीनों baigan ऐसे तैयार कर लेते हैं। तो अब गैस पर रखते हैं वायर रैक और इसके ऊपर रखते हैं अपने तीनों baigan, ताकि आराम से भुन सके। अगर आपके पास ये ना हो तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट गैस पर रख के भून सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा थोड़ी थोड़ी देर में इसको इस तरीके से घुमा घुमा के इसको अच्छे से चारों तरफ से भून लीजिएगा। बिल्कुल जब तक हमें भूनना है, जब तक कि एकदम से सॉफ्ट ना हो जाए, इसकी स्किन उतरने लायक ना हो जाए। चेक कर लीजिए, ये देखिए स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, यानी हमारी भुन चुकी है। तो इनको उतार लेते हैं। और अब इनको उतारने के बाद सबसे पहले जिसके अंदर हमने हरी मिर्ची और लहसुन भरा था, ये चीज़ हम इसमें से निकाल देंगे। और अब जिनका जो छिलका है वो भी हटाएंगे। इनको जो है मैं ऐसे आराम से क्रश हो जाते, देखिए कितने सॉफ्ट हो चुके हैं, ये देखिए। तो इस तरीके से पहले जो है इनके सारे छिलके हटा देते हैं। ऊपर के ध्यान से हटाइएगा, बिल्कुल इस तरीके से, बिल्कुल रहना नहीं चाहिए कोई भी छिलका। चारों तरफ से हम अपने तीनों बैंगनों में से हटा देंगे और इनको आराम से ऐसे क्रश कर लेंगे। और अपने baigan जो है इनको भी ऐसी चाकू की सहायता से बिल्कुल क्रश कर लेंगे इस तरीके से। इनको अच्छे तरीके से चॉप करने के बाद अब चलते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ। तो लेते हैं एक पैन, उसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। सरसों का तेल एकदम थोड़ा सा गर्म होने देते, धुआं उठने तक, वरना इसमें स्मेल रह जाती है ना। अब इसका इसमें डाला थोड़ा jeera, थोड़ा सा अदरक, इसको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। आप चाहे तो लहसुन वहाँ डाल के यहाँ भी डाल सकते हैं बारीक कट करके। अब मैंने इसमें डाल दिए प्याज, मगर उस तरीके से मैं लहसुन और हरी मिर्च डाल के जब बनाते हैं ना भून के, तो जब वो भी साथ में भूनते हैं तो उसका फ्लेवर अंदर तक बहुत अच्छा आता है। अगर आप चाहें तो उस प्रोसेस को इसमें भी डायरेक्ट कर सकते हैं। हरी मिर्च लहसुन इसमें आप डाल लीजिए डायरेक्ट यहाँ पे, क्योंकि उसका फ्लेवर तो अच्छा आता ही है। साथ में मैंने यहाँ पे थोड़े से मसालों में ले लिए लाल मिर्ची, धनिया और हल्दी। बस मिक्स करते हैं। और अब डालेंगे इसमें अपने टमाटर। तो मैंने टमाटर जो है मिक्सी पीस के तैयार कर लिए हैं, इनको इसमें डाल देते हैं।
अब टमाटर को भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक। थोड़ा सा नमक ले लेते हैं स्वाद अनुसार। अब इसके बाद इसको हमें अच्छे से भूनना है, यानी कि हमारा मसाला अच्छे से पकना चाहिए जब तक कि ऑयल रिलीज़ ना कर दे। तो देखिए हमारे टमाटर हमारे पकने लगे हैं, ऑयल रिलीज़ कर दिया। अब इस स्टेज पे इसमें डालेंगे थोड़ी सी मटर। ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको मटर पसंद ना हो तो आप मटर ना भी डालें तो भी आपका baigan Ka bharta बहुत टेस्टी बनेगा। मगर मेरी मटर फ्रेश है इसलिए मैंने गलने तक इसको थोड़ा सा ढक के पकाया है। ये देखिए हमारी मटर अच्छे से गल चुकी है। चेक भी कर लेते हैं एक बार। ये देखिए अच्छे से गल चुकी है। अब इस स्टेज पे इसमें डालेंगे हमने भुने हुए बैंगन तैयार कर रखे थे अपने, वो। आप चाहे अगर मटर नहीं डालते तो आप डायरेक्ट टमाटरों के जब भुनने के बाद डाल सकते थे इसको, मगर मैंने यहाँ पे मटर डाली क्योंकि इसका कॉम्बो बहुत अच्छा लगता है। कभी आप डिफरेंट ढंग से भी सब्जी को बनाकर देखिए, बहुत टेस्टी लगती है। वैसे तो हमारी मटर भी जो है गली हुई है और बैंगन भी भुना हुआ है, मगर फिर भी मैं इसको है ना थोड़ी देर के लिए ढककर पकाऊंगी, क्योंकि जब इसको ढककर थोड़ी देर के लिए अंदर पकाया जाता है ना तो जो इसका मसाला है आपस में मिक्स होता है तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। मगर हाँ, बिल्कुल मंदी आंच ही रखिएगा, गैस तेज मत कर दीजिएगा वरना नीचे से जल भी जाएगा। इस तरीके से मंदी आंच पे ढककर जब पकाया जाता है तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। देखिए वाओ, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और कलर भी बहुत अच्छा हो गया पहले से। अब इसको थोड़ी देर ऐसी खोल कर भूनेंगे। बैंगन के भुर्ते की जितनी आप भुनाई करेंगे ना उतना ही बढ़िया टेस्ट आता है इसमें। ये देखिए हमारा भुन के तैयार हो चुका है। अब इस स्टेज पे लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा garm masala और बस अब इसको भी कर लेते हैं इसमें मिक्स। देखिए हमारा कितना अच्छा भुन के तैयार हो चुका है baigan Ka bharta। आप देखोगे पैन भी अच्छे से छोड़ दिया इसने। अब बिल्कुल लास्ट में थोड़ा सा डालेंगे फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, क्योंकि ये हरा धनिया हमारी सब्जी को देगा एक बढ़िया सी freshness. And now it's done. इसको सर्व करेंगे गर्मा गर्म। आप इसको अपने मनपसंद पराठे, रोटी किसी की भी साथ खाइए, यकीन मानिए बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही यम्मी बना है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले आप लोगों ने baigan Ka bharta अपने घर में बहुत बार बनाया होगा और खाया भी होगा, मगर एक बार इस रेसिपी से भी अपने घर में इस तरीके से baigan Ka bharta बनाकर देखिए, खाइए और फिर अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।